Chanakya IAS academy current affair में आप सभी का स्वागत है। आज हम बात करने वाले हैं इलेक्ट्रीफाइड Flex Fuel car के बारे में, जिसका लॉन्च दिल्ली में हाल ही में हुआ है। केंद्रीय सड़क परिवहन और राष्ट्रीय राजमार्ग मंत्रालय ने नई दिल्ली में दुनिया की पहली इलेक्ट्रीफाइड Flex Fuel car को लॉन्च किया है। अब हम बात करेंगे car के बारे में। अभी इस car के प्रोटोटाइप को लॉन्च किया गया है। यह car latest emission standard B S six technology पर आधारित है। इसे टोयोटा मोटर्स India ने लॉन्च किया है। यह car पेट्रोल और डीजल की तुलना में 20% कम हाइड्रोकार्बन और कार्बन मोनोऑक्साइड का एमिशन करती है, जिस कारण प्रदूषण भी कम होगा। पूरी तरह से Ethanol से चलने वाली car से 40% बिजली भी पैदा होगी। ऐसे में यह हमें पेट्रोल की तुलना में पंद्रह रुपये प्रति लीटर ही पड़ेगा। Ethanol साठ रुपये की दर पर है, जबकि पेट्रोल 100 से 120 रुपये प्रति लीटर है। अब हम बात करेंगे Flex Fuel car की विशेषताएं क्या हैं। यह दुनिया की पहली car है जो पूरी तरह से Ethanol से चलेगी। Toyota Innova hybrid car को ई हंड्रेड ग्रेड दिया गया है, जो पूरी तरह से वैकल्पिक ईंधन से चलने में सक्षम है। इस car में self charging lithium ion battary pack install किया गया है, जो car को इलेक्ट्रिक व्हीकल मोड पर स्टार्ट करने में मदद करने के लिए पर्याप्त पावर जनरेट करेगा। इस हाईक्रॉस हाइब्रिड car में 2.0 लीटर फोर सिलेंडर वाला पेट्रोल इंजन भी लगाया गया है। यह इंजन 181 एचपी का पावर जनरेट करने में सक्षम है। इस मॉडल का नया इंजन पहले ही इनोवा हाईक्रॉस के Flex Fuel एडिशन के हाइब्रिड वर्जन से थोड़ा अलग है। इसके इंजन को ई हंड्रेड ग्रेड Ethanol पर चलने के लिए डिज़ाइन किया गया है। इस टेक्नोलॉजी की मदद से पेट्रोल डीजल पर निर्भरता कम होगी, साथ ही देश में पेट्रोल डीजल का इंपोर्ट भी कम होगा। कथित तौर पर यह कहा जा सकता है कि इसके इंजन को ई सी वी टी ट्रांसमिशन से लिंक किया गया है, जिसके कारण गाड़ी लगभग 23 किलोमीटर प्रति लीटर का माइलेज दे सकती है। अगर हम बात करें कि इलेक्ट्रीफाइड Flex Fuel के लाभ क्या होते हैं, तो इसकी मदद से क्लीन एनर्जी के सपने को साकार किया जा सकता है। सरकार ने पहले ही 20% Ethanol के मिश्रण के साथ पेट्रोल को बाजार में उतारा है, जो क्लीन एनर्जी विकल्प की शुरुआत है। इसकी मदद से कच्चे तेल के महंगे आयात को कम करने में मदद मिलेगी, साथ ही वैकल्पिक ईंधन को भी बढ़ावा मिलेगा। कार्बन फुटप्रिंट भी कम होगा, जो हमारे वातावरण को स्वच्छ रखने में भी मदद करेगा। अब हम देखेंगे बी एस ई एस क्या है, इसके कितने मानक हैं। बी एस ई एस पहली बार 2000 में पेश किया गया था, इसलिए पहले उत्सर्जन मानक को भारत 2000 कहा जाता है।
बाद में B S two, B S three को क्रमशः वर्ष 2005 और 2010 में पेश किया गया। अंततः 2017 में बी एस फोर मानदंड लागू किए गए और इसमें सख्त उत्सर्जन मानक थे। बी एस फोर का पूर्ण रूप भारत स्टेज उत्सर्जन मानक फोर है। बी एस सिक्स उत्सर्जन मानकों का छठा संस्करण है। इसने बी एस फाइव को छोड़ दिया है और इसमें सबसे अच्छे और सबसे कड़े उत्सर्जन मानदंड है। बी एस सिक्स का पूर्ण रूप भारत स्टेज उत्सर्जन मानक सिक्स है। ये उत्सर्जन मानक देश में वाहनों के लिए अनुमेय स्तर का निर्धारण करके प्रदूषकों के उत्पादन को नियंत्रित करते हैं। केंद्रीय प्रदूषण नियंत्रण बोर्ड ने ऑटोमोबाइल उत्सर्जन को विनियमित करने के लिए भारत स्टेज उत्सर्जन मानक पेश किए थे। नियामक संस्था आंतरिक दहन से विभिन्न प्रकार के प्रदूषकों की सीमा बताती है। बी एस फोर उत्सर्जन मानदंडों की तुलना में बी एस सिक्स में हानिकारक प्रदूषकों की सीमा काफ़ी हद तक कम हो गई है। इसके अलावा वास्तविक समय में उत्सर्जन की निगरानी के लिए बी एस सिक्स में विशेष सुविधाएं और निदान पेश किए गए हैं। ऐसे उत्सर्जन मानकों को सुनिश्चित करते समय दुर्घटना की स्थिति में वित्तीय संकट का प्रबंधन करने में मदद करने के लिए car बीमा पॉलिसी लेना भी उतना ही महत्वपूर्ण है, जिसके परिणाम स्वरूप अत्यधिक क्षति होती है। इसके साथ ही आज का ये टॉपिक यहीं पर समाप्त होता है। हम कल फिर मिलेंगे एक नए टॉपिक के साथ। आप हमारे YouTube चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you so much. Don't forget to like, share and subscribe to our channel and press the bell icon to never miss an update.